कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, पहाड़ समाचार में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अनुष्का सिंह और रुक कर लेते हैं उत्तराखंड की खबरों पर। दो हज़ार बाईस केंद्र चुनाव को लेकर इस वक्त उत्तराखंड क्रांति दल के थराली विधानसभा प्रभारी कस्बी लाल शाह ने बयान दिया है। दरअसल लाल शाह ने कहा कि इस बार यूकेडी को पूर्ण बहुमत मिलने जा रहा है, इसलिए यूकेडी उत्तराखंड में सरकार बनाएगी। उन्होंने कहा कि उत्तराखंड राज्य स्थापना के इक्कीस साल बीत गए हैं। इन इक्कीस सालों में भाजपा और कांग्रेस ने बारी बारी से जनता को उछलने का काम किया है। आगे कस्बी लाल शाह ने कहा कि स्थायी राजधानी का मुद्दा आज तक सुलझ नहीं पाया है। बिजली, पानी, सड़क, शिक्षा और स्वास्थ्य को लेकर भी इन इक्कीस सालों में ये दोनों पार्टियां कुछ भी नहीं कर पाई हैं। यूकेडी उत्तराखंड की जमीनों को भूमाफियाओं से बचाने के लिए भू कानून की भी मांग कर रही है, लेकिन अभी तक इस मामले में भाजपा सरकार कुछ नहीं कर पाई है। लिहाजा जनता का इन दोनों पार्टियों से मन उब चुका है। तीसरी पार्टी उत्तराखंड क्रांति दल विकल्प के रूप में निकलकर बाहर आ रही है। आगामी विधानसभा चुनाव को देखते हुए पुलिस अधीक्षक चमोली श्वेता चौबे के नेतृत्व में पुलिस अर्धसैनिक बल के जवानों ने चमोली के जिला मुख्यालय गोपेश्वर में सशस्त्र फ्लैग मार्च निकाला। धारा एक सौ चौवालीस के पालन और शांति व्यवस्था को बनाए रखने को लेकर सशस्त्र फ्लैग मार्च निकालकर शांति व्यवस्था बनाए रखने की अपील की गई। पुलिस अधीक्षक चमोली श्वेता चौबे ने बताया कि विधानसभा चुनावों को देखते हुए जनपद में अवैध सामग्री की रोकथाम के लिए अंतरजनपदीय सात पुलिस चेकिंग बैरियर जो है बनाए गए हैं।
चुनाव के दृष्टिगत जो है पूरे जनपद क्षेत्र में जो हमारे अंतर जनपदीय बैरियर हैं, सात अंतर जनपदीय बैरियर ऑपरेशनल कर दिए गए हैं। लगातार जो है उसमें चौबीस घंटे ड्यूटी चेकिंग की कार्रवाई की जा रही है और मुख्यतः सभी फोर्स को ब्रीफ कर दिया गया है। अवैध शराब या असला या इस तरह की कोई भी अवांछित वस्तु का अगर ट्रांसपोर्टेशन होता है तो उसमें अभियोग पंजीकृत करके कार्रवाई करें।
वहीं हरिद्वार के बहादराबाद में मकर संक्रांति स्नान पर्व को लेकर S S P doctor Yogendra Singh Rawat active दिखाई दे रहे हैं। इसी कड़ी में प्रशासन की तरफ से हर की इसी कड़ी में हर की पौड़ी में प्रतिबंधित जगहों पर जो है वो प्रबंध पूरी तरह से जो है वो देखे गए हैं। इसी के साथ श्रद्धालुओं से अपील की गई है कि बाहर से आने वाले श्रद्धालु हरिद्वार ना पहुंचे, जिससे उन्हें स्नान करने में भारी समस्याओं का भी उन्हें सामना करना पड़ सकता है। मकर संक्रांति एक बड़ा त्योहार है जिससे दूर दूर से श्रद्धालु स्नान करने के लिए आते हैं और कोविड नाइन्टीन की गाइडलाइन देते हुए हरिद्वार में इस वक्त स्नान पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया गया है।
वहीं ऋषिकेश में भी मकर संक्रांति के अवसर पर लोग स्नान करने के लिए जाते हैं, लेकिन बढ़ रहे कोरोना के संक्रमण का असर चौदह जनवरी को मकर संक्रांति के स्नान पर भी पड़ गया है। संक्रमण की रोकथाम के लिए हरिद्वार के बाद देहरादून जिला प्रशासन ने भी त्रिवेणी घाट सहित सभी घाटों पर मकर संक्रांति के दिन गंगा स्नान पर प्रतिबंध लगा दिया है। जिला प्रशासन ने श्रद्धालुओं से अपने अपने घरों में रहकर मकर संक्रांति की पूजा पाठ करने की अपील की है।
चौदह जनवरी को मकर संक्रांति का पावन पर्व है। मकर संक्रांति के पावन पर्व पर त्रिवेणी घाट पे जो है हजारों की संख्या में लोग जो स्नान के लिए आते हैं, लेकिन अभी कल ही शाम को जो है जिलाधिकारी महोदय का एक पत्र जो है वो आया है, जिसमें जो है जिलाधिकारी महोदय ने स्पष्ट रूप से लिखा है कि त्रिवेणी घाट पे श्रद्धालुओं के लिए तथा स्थानीय नागरिकों के लिए जो है चौदह तारीख को जो है पूर्णतः जो त्रिवेणी घाट प्रतिबंधित किया गया है। तो इसलिए मेरा जो है स्थानीय नागरिकों से श्रद्धालुओं से निवेदन है, कृपया वो शासन की गाइडलाइन का पालन करते हुए चौदह तारीख को जो है त्रिवेणी घाट पर स्नान के लिए या अन्य किसी कार्य हेतु त्रिवेणी घाट पर ना आए।
कालाडूंगी वन रेंज के अंतर्गत ग्राम सभा चकलुवा के गुलजारपुर बंकी में युवक और युवती पर गुलदार ने हमला किया। गुलदार के हमले ने दोनों को गंभीर रूप से घायल कर दिया है। वहीं ग्रामीणों की मदद से दोनों घायलों को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र कालाडूंगी में भर्ती कराया गया। वहीं दोनों घायलों का सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में उपचार चल रहा है। ट्यूबवेल ऑपरेटर युवक सुभाष चंद्र के चेहरे व गर्दन पर गुलदार ने गहरे घाव दिए हैं। वहीं महिला पर भी गुलदार ने चेहरे पर हमला कर घायल कर दिया है। फिलहाल गुलदार के हमले में महिला की हालत गंभीर बताई जा रही है।
वो गई थी बकरी चराने, बकरी पे तो हमला हुआ नहीं, क्या कहते हैं लेपर्ड ने उनके ऊपर हमला कर दिया। इसी बात पे हम लोग अभिशन उठाना चाहते हैं कि जंगलात, हमारी जंगलात फोर्स क्या कर रही है, क्या नहीं कर रही है। हमारा गांव पूरा सुरक्षित नहीं है, कुछ नहीं है। हम इस हिसाब से अभिशन उठाना चाहते हैं, इसी बात पे बोल रहे हैं।
हाँ जी, ये ग्राम सभा गुलजारपुर में चकलवा के पास पे अभी सूचना आई है कि लेपर्ड के द्वारा अटैक किया गया है एक महिला पे और एक पुरुष पे। तो इसकी छानबीन की जा रही है कि वो कौन सा लेपर्ड था और किन परिस्थितियों में उन्होंने इस पर अटैक किया है। और साथ ही साथ क्षेत्र में गश्त बढ़ाई जाएगी, रात्रि गश्त, और साथ में दिन की गश्त भी स्पेशल गश्त कराई जाएंगी ताकि ऐसी घटना की पुनरावृत्ति ना हो।
वहीं कोरोना संक्रमण के लिहाज से उत्तराखंड में हालात बिगड़ते जा रही हैं, जहां कोरोना की स्थिति विस्फोटक रही है। राज्य में कोरोना संक्रमण जो है वो दो हजार नौ सौ पंद्रह जो मामले हैं दर्ज किए गए हैं। सक्रिय मामले जो है वो आठ हजार अट्ठारह पहुंच गए हैं। वहीं तीन मरीजों की मौत भी हो गई है। उत्तराखंड में सक्रिय मामले आठ हजार के पार, जबकि देहरादून जनपद में कोरोना के सबसे अधिक तीन हजार चार सौ बारह सक्रिय मामले मिले हैं। इसके अलावा हरिद्वार में एक हजार तीन सौ नवासी, नैनीताल में एक हजार छह सौ पच्चीस, उधम सिंह नगर में पाँच सौ दो कोरोना के सक्रिय मरीज मिले हैं।
अगली खबर हरिद्वार से है, जहां पर ओमिक्रॉन के बढ़ते मामलों को लेकर मकर संक्रांति के स्नान पर जिला प्रशासन ने पूरी तरह से रोक लगा दी है, जिसको लेकर नारसन बॉर्डर पर पुलिस ने अपना गहरा पहरा जो है वो बढ़ा दिया है। बाहरी राज्यों से आने वाले श्रद्धालुओं को रोकने के लिए राज्य की सीमाओं पर पुलिस का पहरा बढ़ा दिया गया है। अगली खबर चंपावत से है, जहां पर टनकपुर स्थित गेंडा खाली गांव में आबादी के बीच बने मछली तालाब में शारदा नदी से भटक कर घुसे आए मगरमच्छ को ग्रामीणों की शिकायत के आधार पर वन विभाग की टीम ने रेस्क्यू कर लिया है, जिसके बाद वन विभाग की टीम ने पकड़े हुए मगरमच्छ को आबादी से दूर शारदा नदी में छोड़ दिया है।
मगरमच्छ शारदा नदी से क्या कहते हैं गेंडा खाली गांव में आ गया था, ये मछली के तालाब में। तो इससे जान माल का पूरा खतरा था। ये धूप सेकने जब बाहर आता था तब इसको गांव वालों ने, ग्रामीणों ने देखा। फिर मैंने अपनी पूरी रेस्क्यू टीम भेज के, शारदा रेंज की रेस्क्यू टीम भेज के इसको पकड़वा के बनबसा नदी में छोड़ने जा रहे हैं।
अगली खबर धनौरी से है, जहां पर रतमऊ नदी के पुल पर तीन अज्ञात हमलावरों ने एक युवक पर लोहे की रॉड से हमला कर दिया था, जिसके बाद बदमाश युवक को मरने की हालत में छोड़कर फरार हो गए। वहीं पुलिस ने तहरीर के आधार पर अज्ञात हमलावरों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके पुलिस ने आरोपियों की तलाश शुरू कर दी थी, जिसका खुलासा करते हुए पुलिस ने घटना में शामिल चार आरोपियों को गिरफ्तार करके चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया है।
पिछले साल चौबीस जनवरी को मैं भाई के यहाँ आया हुआ था होटल पर, और यहाँ से शाम के टाइम में जब घर जाने लगा लगभग साढ़े आठ बजे के लगभग, मैं रतमऊ नदी का पुल पार करते ही मेरे पीछे से अज्ञात हमलावरों ने ताबड़तोड़ वार कर दिए लोहे की रोड से मेरे सिर पर, और मैं मरणासन हालत में वो मुझे छोड़कर और बेड़पुर चौराहे की तरफ भाग गया। अमित कुमार सैनी है, बीजेपी का जो है वो ओबीसी मोर्चे का प्रदेश कोषाध्यक्ष है, मुख्य आरोपी वो था इसमें, जो कल जेल चला गया। लगता था कि इसने नदी नाले की ज़मीन के ऊपर जो इधर से इलाके का पानी जाता है, तो इसने उस पर जो है मकान बना लिया, और मकान बनाने के बाद जो है वो पानी का रास्ता अवरुद्ध हो गया। हमारे मकानों में पानी भरा था, मार्केट में दोनों के पानी भरा था, इसलिए मैंने उसके खिलाफ जो है एक जनहित याचिका डाल ली थी हाई कोर्ट नैनीताल। उसके बाद जो है ये मेरे से रंजिश रखता था, और इसी कारण जो है इसने मेरा ऊपर जो है जानलेवा हमला करा है।
वहीं हरिद्वार के सिडकुल स्थित में धागा बनाने वाली आल्प्स इंडस्ट्री में भीषण आग लगने से अफरा तफरी मच गई, जिसकी सूचना मिलते ही फायर स्टेशन की तीन टैंकर मौके पर पहुंचे और आग पर काबू पाने की कोशिश की गई। कड़ी मशक्कत करने के बाद करीब दो घंटे बाद आग पर काबू पाया गया, जबकि घटना स्थल पर पहुंचे फायर यूनिट प्रभारी ने स्पिनिंग मशीन से निकली चिंगारी को आग लगने का कारण बताया। वहीं उत्तराखंड में कड़ाके की ठंड और बर्फ के बावजूद पर्यटक कई स्थानों पर पहुंच रहे हैं और प्रकृति के इस सौंदर्य का आनंद भी ले रहे हैं। हालांकि स्थानीय लोगों को कुछ समस्याएं जरूर हो रही हैं। जबरदस्त बर्फबारी से ट्रैफिक कई जगहों पर काफी ज्यादा हो, हो गया है। वहीं पौड़ी में एक नेशनल हाईवे को खोलने का काम भी चल रहा है, तो निचले इलाकों में बारिश का दौर जारी होने से कुछ मुश्किलें बनी हैं। हिमाचल प्रदेश में जबरदस्त बर्फबारी के कारण भी इलाके में बिजली पानी की सप्लाई भी पूरी तरह से इस वक्त ठप हो गई है। और इसी के साथ उत्तराखंड की खबरों में फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए prime tv के साथ। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime tv, सच साहस सरोकार।